एग्जैक्टली कैसे BB Junior डिफरेंट होने वाला है बाकी कंपटीटर से। तो ये सबसे पहली वीडियो है, उसके बाद will get into content, जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे जूनियर सेक्शन, उसके बाद primary section and then secondary section. So this video is all about की डिफरेंशिएटर्स, यानी हम डिफरेंट कैसे होने वाले हैं बाकी कंपटीटर्स के साथ। सो, uh, मैं वीडियो प्ले कर देता हूं, आप लोग नोट्स बनाइए so that it would help you to actually understand आपकी डिफरेंट पॉइंट्स क्या हैं बाकी कंपटीशन से।
अब हम कंटेंट और उसके फीचर्स को समझेंगे। फीचर्स शो करते टाइम इस बात का ध्यान रखें कि आप सिर्फ फीचर्स ही नहीं बल्कि उनके बेनिफिट्स भी बताएं। हमारी ऐप इन तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, स्टडी, प्रैक्टिस एंड परफॉर्मेंस। आप स्टडी सेक्शन में present high quality animated content और बाकी फीचर्स को यूज करके पढ़ सकते हैं। प्रैक्टिस जोन में हमारे पास एक लाख से भी ज्यादा क्वेश्चंस का question bank है। आप सिंपल एक या एक से ज्यादा चैप्टर्स चूज कर सकते हैं और ये बच्चे के लिए एक रैंडम क्विज क्रिएट करता है जिससे बच्चा जितनी बार चाहे उतनी बार प्रैक्टिस कर सकता है। परफॉर्मेंस सेक्शन, काफी बार पेरेंट्स ये कहते हैं कि कम से कम बच्चा ट्यूशन में पढ़ाई तो करता है, लेकिन क्या आपको ये पता चल पाता है कि बच्चे ने क्या और कितनी पढ़ाई की है? ऑल्सो बच्चे के वीक एरियाज क्या हैं और उनमें वो कैसे इंप्रूव कर सकता है। हमारा परफॉर्मेंस सेक्शन आपको ये बताता है कि आपके बच्चे ने कितनी पढ़ाई की है। साथ ही ये बच्चों के वीक एरियाज को आइडेंटिफाई करता है और खुद से ही इंप्रूवमेंट के लिए सजेशंस भी देता है। सिर्फ एफर्ट्स काफी नहीं है, ये जरूरी है कि एफर्ट्स प्रोडक्टिव हों और सही डायरेक्शन में हों। हम केजी से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक सारे सब्जेक्ट्स प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि maths, science, history, civics, geography, economics, EVS, Hindi, English, computer science और जनरल नॉलेज। अगर कॉम्पिटिटर्स की बात करें तो बायजूस सिर्फ सारे ग्रेड्स के लिए मैथ्स और साइंस ही प्रोवाइड करता है और कुछ ही ग्रेड्स के लिए सोशल साइंस भी। वेदांतु, व्हाइट हैट जूनियर और अनअकैडमी के पास हाई क्वालिटी एनिमेटेड कंटेंट ही नहीं है। ये सिर्फ ऑनलाइन टीचिंग प्लेटफॉर्म्स हैं। ये लाइव ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड कराते हैं जो स्कूल टीचर्स भी कर रहे हैं। सो टेक्निकली ये एडटेक है ही नहीं। अनअकैडमी सिक्स्थ और इससे ऊपर के स्टैंडर्ड्स में ही सिर्फ ऑपरेट करता है। बाइलिंगुअल ऑडियो, इंग्लिश में बात करते टाइम जो सबसे बड़ी गलती लोग करते हैं वो ये है कि सबसे पहले वो सेंटेंस को हिंदी में सोचते हैं, फिर उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं और तब बोलते हैं। इस अप्रोच को फॉलो करके बच्चा कभी भी इंग्लिश में फ्लुएंट नहीं हो पाएगा, क्योंकि दोनों लैंग्वेजेस में सेंटेंस का स्ट्रक्चर काफी डिफरेंट होता है। दोनों लैंग्वेजेस में वर्ब्स, टेंसेस और वर्ड्स का अरेंजमेंट काफी अलग होता है। अब हमने क्या किया है, हमने सारा कंटेंट हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्रिएट किया है। बच्चा ऑन द फ्लाई लैंग्वेज को चेंज कर सकता है।
Nutrients, an overview. Hey students, you might have observed
जो डिशेज आप खाते हैं वो विभिन्न इंग्रेडिएंट से बनी होती हैं।
These ingredients contain components needed by the body.
इसका मतलब है कि मॉड्यूल देखते टाइम बच्चा लैंग्वेज को डिफॉल्ट से हिंदी में चेंज कर सकता है। इससे उसे डिफिकल्ट सेंटेंसेस और वर्ड्स को समझने में हेल्प मिलती है। इससे ना सिर्फ लर्निंग बेटर होती है बल्कि बच्चे की इंग्लिश भी इंप्रूव हो जाती है। अब बात करते हैं ऑनलाइन एंड ऑफलाइन फीचर की। हमारा पूरा कंटेंट ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों मोड्स में वर्क करता है। अक्सर पेरेंट्स नहीं चाहते कि बच्चे को इंटरनेट से कनेक्टेड अनअटेंडेड छोड़ा जाए। ऑल्सो क्या होगा अगर आप मोबाइल के थ्रू इंटरनेट का यूज कर रहे हैं और डेली यूसेज लिमिट ओवर हो जाए? तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम अपना कंटेंट ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स में प्रोवाइड करते हैं। आपको करना क्या है, आपको सिंपली स्विच करना है कंटेंट को टू offline mode. हमारी ऐप में बिल्ट इन डाउनलोड मैनेजर है। Simply choose your standard and app अपने आप उस स्टैंडर्ड का ऑफलाइन वर्जन फोन की इंटरनल मेमोरी या एसडी कार्ड में डाउनलोड कर देगी। हम इकलौती एडटेक कंपनी है जिसकी ऐप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स में वर्क करती है। कुछ और एडटेक कंपनीज भी अपने कंटेंट का सेपरेट ऑफलाइन वर्जन प्रोवाइड करते हैं, पर उसके लिए एक सेपरेट टैबलेट और ऑफलाइन कंटेंट के लिए एक एक्सटर्नल एसडी कार्ड की जरूरत होती है। अब एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में स्विच करना काफी डिफिकल्ट हो सकता है। इसके अलावा इससे ऑफलाइन से ऑनलाइन एक सीमलेस ट्रांजिशन भी नहीं हो पाता। दूसरी तरफ हमारी ऐप ना सिर्फ कंटेंट को ऑफलाइन और ऑनलाइन यूज करने के लिए एक एडिशनल डिवाइस खरीदने की प्रॉब्लम को सॉल्व करती है, बल्कि ये पेरेंट्स के पैसे भी बचाती है और students को पढ़ाई का एक सीमलेस एक्सपीरियंस प्रोवाइड करती है। चूज ए बुक फीचर। हम सिर्फ CBSE, ICSE और बाकी State Boards के कंटेंट को ही मैप नहीं करते, बल्कि हम उन, उनके सभी पब्लिशर्स को भी मैप करते हैं। तो अगर बच्चा किसी दूसरी बुक से पढ़ना चाहता है तो वो बुक भी हमारे कंटेंट में अवेलेबल होगी। सारे पब्लिशर्स की exact books along with NCERT हमारे कंटेंट में ऑलरेडी मैप्ड है। आपको कोई और बुक परचेज करने की जरूरत ही नहीं है। काफी बार स्कूल्स प्राइवेट पब्लिशर्स फॉलो करते हैं, बट देखिए बोर्ड एग्जाम्स तो एनसीईआरटी की बुक से ही आएंगे, इसलिए हमारा कंटेंट आपको ऑन द फ्लाई किसी भी बुक को चूज करने की फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करता है। हम 15 State Boards का कंटेंट प्रोवाइड करते हैं और 3000 से ज्यादा पब्लिशर्स हमारे कंटेंट में मैप्ड हैं। अब देखिए 3000 पब्लिशर्स को मैप करने में किसी और दूसरी एडटेक कंपनी को कम से कम 2 साल तो लग ही जाएंगे। ये एक सबसे बड़ी पर्सनलाइजेशन है जो एडटेक कंपनी अपने कस्टमर्स को ऑफर कर सकती है। Key points, notes, toppers answer sheet, formula master. किसी कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है, बट ज्यादा से ज्यादा मार्क्स अचीव करने के लिए बच्चों को यह पता होना चाहिए कि एग्जाम में क्या लिखना है। बच्चे को यह पता होना चाहिए कि एग्जाम में कैसे लिखना है, उसकी क्या एग्जैक्ट लैंग्वेज होनी चाहिए। इसके लिए हम key points, key terms, notes, toppers answer sheet provide करते हैं। ये चीजें रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं।
Quizzes with time limit and review option along with all India rank feature. हम प्रैक्टिस के लिए एक लाख से भी ज्यादा क्वेश्चंस का question bank प्रोवाइड करते हैं। किसी कॉन्सेप्ट को समझने के बाद बच्चा जितनी बार चाहे उतनी बार प्रैक्टिस कर सकता है और हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम के थ्रू इंप्रूवमेंट के लिए सजेशंस भी देख सकता है। यहाँ बच्चा सिर्फ अपनी क्लास के students के साथ ही कंपीट नहीं करेगा, बल्कि उसे यह भी पता चलेगा कि वो ऑल इंडिया लेवल पर कहां स्टैंड करता है। लाइव वीडियोस, पूरी एजुकेशन समहाउ हमारी रियल लाइफ से कनेक्टेड होती है, फिर भी हम इसे ऐसे नहीं पढ़ाते हैं और ये एक बहुत बड़ा रीजन है कि बच्चे पढ़ाई में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाट इज रडार या व्हाट इज सोनार, तो आप कहेंगे कि ये एक मिलिट्री इक्विपमेंट है। लेकिन अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आप इसे अपनी डेली लाइफ में कहां यूज करते हैं, तो शायद आप इसका आंसर नहीं दे पाएंगे। आपकी कार का रिवर्स पार्किंग सेंसर और कुछ नहीं बल्कि रडार और सोनार के प्रिंसिपल पे ही वर्क करता है। रेज रिफ्लेक्ट होके ये एस्टिमेशन देती है कि ऑब्जेक्ट कितना दूर है। जब आप अपनी एजुकेशन को रियल लाइफ से कनेक्ट करते हैं तो ना सिर्फ ये इंटरेस्टिंग हो जाती है बल्कि आप इसे लंबे टाइम तक याद भी रख सकते हैं। इसलिए हम हमारे कंटेंट में रियल लाइफ वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं। चलिए अब इंटरैक्टिव गेम्स की बात करते हैं। हमारे कंटेंट में दस हजार से ज्यादा इंटरैक्टिव गेम्स प्रेजेंट हैं। बच्चे और स्पेशली जूनियर ग्रेड्स में गेम्स खेलना बहुत पसंद करते हैं। हमने बच्चों के लिए बहुत सारे इंटरैक्टिव गेम्स क्रिएट किए हैं। इन गेम्स को खेल के बच्चे एंजॉय भी करेंगे और गेम्स को खेलने के साथ-साथ वो नई चीजें भी सीखेंगे, उनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे और वो स्टडीज को भी एंजॉय करेंगे। तो है ना ये भी एक अमेजिंग फीचर। चलिए अब बात करते हैं ब्लू टिक फीचर की। बच्चे ने कितना कंटेंट देखा है ये हमारी ऐप कैलकुलेट करती है और स्टोर करती है और ब्लू टिक फीचर के थ्रू ये डिनोट करती है। ये एक स्मार्ट फीचर है। जब तक आप कंप्लीट मॉड्यूल बिगनिंग से लेके एंड तक नहीं देखते हैं तब तक ब्लू टिक शो नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप सिर्फ स्क्रॉल करके मॉड्यूल को एंड तक ले जाते हैं एंड then back click करते हैं तो ब्लू टिक नहीं शो होगा। ये सिर्फ तभी शो होगा जब आप कंप्लीट मॉड्यूल देख लेंगे। Special learning zone for dyslexic students. आपने वो मूवी तारे ज़मीं पर तो जरूर देखी होगी जिसमें ईशान को पढ़ने और लिखने में प्रॉब्लम होती है। आप ये जान के सरप्राइज्ड होंगे कि 20% students, that is 5 में से एक बच्चे को डिसलेक्सिया की कोई ना कोई फॉर्म जरूर होती है जिसमें उन्हें पढ़ने लिखने में डिफिकल्टी होती है। ये प्रॉब्लम कितनी बड़ी है ये हर बच्चे में वेरी करता है। कुछ बच्चों में डिसलेक्सिया माइल्ड होता है तो कुछ बच्चों में डिसलेक्सिया काफी सीवियर फॉर्म में होता है। इसलिए हमने फर्स्ट टू फिफ्थ के लिए स्पेशल लर्निंग जोन क्रिएट किया है जिसमें हम वेरियस थेरेपीज के थ्रू पढ़ाते हैं। राइटिंग स्किल थेरेपी, सबसे पहले हम बच्चे को डिफरेंट अल्फाबेट्स को लिखना सिखाते हैं।
फोनेटिक स्किल थेरेपी, उसके बाद हम बच्चे को इन अल्फाबेट्स को इनकी साउंड के साथ कनेक्ट करने देते हैं। स्पेलिंग स्किल थेरेपी, फिर हम बच्चे को वेरियस इंटरैक्टिव गेम्स की हेल्प से इन वर्ड्स की स्पेलिंग को प्रैक्टिस करवाते हैं। लास्टली है वोकैबुलरी स्किल थेरेपी। किसी पर्टिकुलर लैंग्वेज में आप कितने वर्ड्स जानते हैं उसे वोकैबुलरी कहते हैं। पढ़ने और लिखने की प्रॉब्लम होने की वजह से हमें बच्चे की वोकैबुलरी पर भी वर्क करने की जरूरत होती है। Last but not the least, India के सबसे बड़े बोर्ड ने ऑलरेडी हमारे कंटेंट को अप्रूव किया हुआ है।